देखिए ये हमारा क्या है, ये क्या है, Transister. गुड, ये Transister तो है हमारा, लेकिन अगर हम बात करें Transister की तो ये हमें पता ही ना है कि ये हमारा कौन सा Transister है। चलिए हम इसी पे, इसी के ऊपर रखते हैं इसको, ठीक है, इसी के ऊपर रखते हैं और इसको हम चेक करते हैं कि आखिर ये कौन सा Transister है, Transister कौन सा है। ठीक है, ये Transister है हमारा, यहाँ पे रखिए, यहीं पे, चलिए यहीं पे सही रहेगा। हमारा मल्टीमीटर कौन से रेंज में है? डायोड रेंज में। चलिए, और ये Transister जो है हमारा कौन सा Transister है? अगर हम कहें तो ये पीएनपी Transister है, लेकिन कैसे Transister है, लेकिन ये कैसे है कि हाँ भाई ये पीएनपी ही Transister है हमारा, कैसे है? ठीक है, देखिए ये तो हमारा ओएल पे है, हमारा जो ये मल्टीमीटर जो है ये ओएल पे है। चलिए ठीक है, ओएल पे है, लेकिन Transister कौन सा है? हम्म, अब देखिए पहला चेकिंग, पहली चेकिंग हम एक वायर को डालते हैं इस, इस पिन पे और बाकी पिनों को हम लोग चेक करते हैं। देखिए यहाँ पे कोई वैल्यू है? नहीं है। ओके, अब इस पिन पे, इस पिन पे कोई वैल्यू है? इस पिन पे नहीं है। ठीक है, अब यहाँ पे इस पिन से हमने ब्लैक वायर को रख के तो चेक कर लिया। अब हमें क्या करना है कि इस पिन पे रेड वायर को रखना है, रेड वायर को रखना है। तो एक मिनट, यहाँ पे देखिए, तो अब इसे क्या करना है हमें कि यहाँ पे डाल देना है क्या, देखिए अब इस ब्लैक वायर से हमें उसी पिन से, सॉरी रेड वायर से उसी पिन से हमें चेक करनी है। तो यहाँ पे 605 बता रहा है वैल्यू, और फिर इसी वायर, इसी प्रॉब को हम लोग इस पिन पे, क्योंकि ये दोनों पिन एक है तो ये तो जीरो जीरो आएगा, यहाँ पे देखिए जीरो जीरो आ जाएगा ये दोनों पिन। ठीक है, अब हम बात करते हैं इस पिन पे रखते हैं, तो इस पिन पे ओएल बता रहा है, यानी यहाँ पे कोई वैल्यू नहीं है। तो यानी इस पिन से जो दोनों वायर से, दोनों प्रॉब से जो हम लोगों ने चेक किया तो यहाँ से तो पता नहीं चला कि आखिर इसका बेस पिन कौन है, ठीक है। अब हम लोग वायर को चेंज करते हैं, वायर को चेंज कर देते हैं और फिर ये पिन का तो आइडेंटिफाई हो गया हमारा, इस पिन का। अब हमें इस पिन से चेक करना है। चलिए इस पिन से, इस पिन को हम लोग रखते हैं, एक रेड वायर को रखते हैं और यहाँ पे चेक करते हैं। तो देखिए यहाँ पे कोई वैल्यू नहीं है। फिर यहाँ पे चेक करते हैं, यहाँ पे भी कोई वैल्यू नहीं है, ना तो इस पिन पे है वैल्यू और ना ही इस पिन पे वैल्यू है। अब फिर हम क्या करेंगे कि फिर अब वायर को चेंज कर लेंगे, प्रब को हम लोग फिर चेंज करेंगे और यहाँ पे रखेंगे फिर से ब्लैक वायर, ब्लैक प्रॉब को, सॉरी यहाँ पे रखेंगे हम लोग ब्लैक प्रब। देखिए तो चलिए ब्लैक प्रब को रखते हैं और यहाँ पे चेक करते हैं। देखिए वैल्यू आया 612, 0.612। अब फिर इस पिन को तो हमने चेक कर लिया, अब इस पिन को चेक करते हैं हम लोग। देखिए यहाँ पे आया 615। तो यानी हमें क्या हुआ कि इस पिन से दोनों पिन पे वैल्यू आ गया, इसका मतलब ये हमारा हुआ बेस पिन, ठीक है। यानी कौन सा पिन हुआ बेस, ये पिन, ये बेस पिन हुआ। और इस बेस पिन पे हमारा वायर कौन सा था, तो भाई ब्लैक, तो ब्लैक, हाँ ब्लैक था, ब्लैक प्रब था ना हमारा मल्टीमीटर का। तो ये ब्लैक प्रब आया तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये हो गया N N sorry P N P, यानी ये पॉजिटिव वायर, पॉजिटिव प्रब, फिर ये निगेटिव, फिर ये पॉजिटिव और ये निगेटिव, यानी P N P, P N P. तो ये Transister कौन सा है, पी एन पी Transister है। और इसका बेस पिन कौन सा है, तो भाई ये वाला इसका बेस हो गया। अगर देखा जाए, हम आपको अगर यहाँ पे बताएं तो यहाँ पे आपको अगर देखें तो ये हो गया इसका बेस पिन, फिर ये हो गया इसका इमीटर पिन, इमीटर हो गया, और ये वाला, ये ये बीच वाला, यानी यही मान लीजिए ना, ये ये दोनों एक ही है, तो इस पिन को हम लोग बोलेंगे कलेक्टर पिन, कलेक्टर, ठीक है। तो जो Transister का जो चेकिंग है, जो मल्टीमीटर से जो हम लोग चेक करते हैं, वो इस तरीके से चेक करते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा जो Transister जो हम लोगों ने जैसे चेक किया, जैसे बेस पिन का पता चला, तो वैसे अब जितने भी Transister होंगे क्या आप उसका पता कर सकते हैं या नहीं?
बिल्कुल कर सकते हैं। तो बेसिक यही है, बेसिक चेकिंग हमारा यही है, Transister का मेन चेकिंग जो है वो यही है। इसी तरीके से हम लोग क्या करते हैं कि इसको चेक करते हैं। अब जब हम लोग चेक किए तो समझ में आ गया कि भाई ये Transister है। और पीएनपी Transister, पीएनपी Transister जो है वो क्या करता है हमारा, थोड़ा सा हम लोग जूम कर लेते हैं इसको और देखते हैं कि भाई ये वाकई में हमारा Transister कैसे हम लोगों ने इसको फाइंड आउट किया। ये देखिए, ये रहा, ये रहा हमारा पिन, यानी मल्टीमीटर का ये प्रॉब रे ब्लैक आया था, तो ब्लैक आया था तो इसको हम लोग बोल सकते हैं क्या, एन, यानी निगेटिव प्रॉब आया था ना। और यहाँ पे हमारा जो आया था वो प्रॉब आया था कौन सा, कौन सा आया था, पी, पॉजिटिव, ठीक है। और इस पिन पे जो आया था, इस पिन पे हमारा आया था क्या, इस पिन पे कौन सा आया था, पी, यानी पॉजिटिव रेड वायर आया था। तो जाहिर सी बात है कि भाई इसका, इसका जो पी एन पी यानी पी एन पी यानी ये इसका पॉजिटिव निगेटिव पॉजिटिव, यानी ये इसका ये भी बोल सकते हैं, ये दोनों पिन एक ही है, तो यहीं पे इसको हम लोग बोल सकते हैं कि ये भाई इसका ये कलेक्टर पिन, ये इमीटर पिन और ये इसका बेस पिन। क्लियर हुआ? तो ये हमारा पीएनपी Transister हुआ, पीएनपी Transister. हमने मल्टीमीटर के थ्रू इसको चेक किया कि भाई इसका बेस पिन कौन है, इमीटर कौन है, कलेक्टर कौन है। तो ये चीज़ हमने आपको अच्छी तरह से इससे पहले भी जब ये चल रहा था तो इससे पहले भी हमने आपको बताया कि कलेक्टर पिन कौन सा होता है और इमीटर पिन कौन सा होता है, ये अच्छी तरह से आप लोगों को पता है। इसलिए हम लोग यहाँ पे इसको सिर्फ और सिर्फ हम लोग चेकिंग किए थे कि चेकिंग किस तरीके से होता है किसी भी Transister का, चाहे वो एनपीएन हो चाहे वो पीएनपी हो, तो ये चेकिंग होता है हमारा। ठीक है, क्लियर। अब कोई भी, कोई भी आपका Transister आएगा तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि हाँ भाई Transister कौन सा है। जी बिल्कुल, बहुत खूब। तो, तो देखिए यहाँ पे हम लोगों ने Transister को समझा, Transister के बारे में समझा, अब ये क्या काम करता है, किस तरीके से इसका सर्किट में यूज है, कहाँ पे यूज है। तो इससे पी-, इससे पहले जो है हम लोगों का जो लेक्चर चला था, जो थ्योरी क्लास चली थी, उसमें हम लोग अच्छी तरह से उसमें समझ गए, समझ लिए थे। लेकिन हमने इसको सिर्फ लाइव आप लोगों को चेक करके, प्रैक्टिकली करके आप, आप लोगों को बताया। क्लियर है यहाँ तक?
बिल्कुल। चलिए बहुत बहुत, तो चलिए अब Transister हमारा जो चैप्टर है वो Transister चैप्टर एंड। अब जो चलेगा हमारा आगे का जो चैप्टर है वो बचा हुआ है क्या, मॉस्फेट। यानी लगभग हम लोगों का जो है, जो online class वाले जितने भी हैं उनका हमारा Basic इलेक्ट्रॉनिक जो है वो लगभग एंड के एंड होने वाली है। तो आगे जो क्लास चलेगा हम लोगों का Basic से, Basic का जो है हम लोग आप, अ, मैं आपसे क्या करूँगा कि कुछ उसका, अ, रिव्यू लूँगा Basic का। एक दिन आप लोगों को लाइव आकर रिव्यू लेना पड़ेगा हमें, ताकि जो हमने बताया Basic इलेक्ट्रॉनिक्स वो आप लोगों के जहन में, आपके दिमाग में वो उतरा या नहीं उतरा, चेकिंग कैसे करना है, किस तरीके से कंपोनेंट का चेकिंग है, ये सारी चीज़ें जो है हम एक दिन आप लोगों का क्या करेंगे, उसका एक टेस्ट लेंगे, ताकि जो भी हमारा Basic हुआ है, Basic इलेक्ट्रॉनिक्स जो हमने आपको बताया वो आपके जहन में गया या नहीं गया, वो हमें जानकारी में होनी चाहिए। तभी जाकर हम आगे जो है, आगे का जो ट्रेसिंग है, स्कीमेटिक लेवल है, स्कीमेटिक के ऊपर कैसे काम करना है, ये सारी चीज़ें जो है हम आपको आगे की क्लास में होगा। कब? जब यहाँ पे आप क्लियर करेंगे तब। ओके, तो चलिए आज के लिए इतना ही, बाकी, अ, जो है हम लोग <laughs> आगे मिलते हैं, नेक्स्ट कल मिलते हैं, कल क्लास में शुरू कर।